Hello students, welcome to Education Hub. Myself Navjeet Kaur. आज हम करेंगे class3rd के chapter 7 की एक्सरसाइज 7.4। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है put the sign less than, greater than and equal to. हमें fractions दिए हुए हैं, उसमें हमने ये साइन पुट करने हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवन बाई इलेवन और नाइन बाई इलेवन। इसमें से हमने देखना है कि कौन सी हमारी less than का साइन लगेगा, greater than का लगेगा या फिर equal to का। सबसे पहले तो जो ऊपर का लिखा होता है नंबर उसे हम क्या बोलते हैं, numerator, और नीचे जो होता है उसे क्या बोलते हैं, denominator. सबसे पहले हमने क्या देखना है कि इसमें क्या दिया हुआ है, हमारा नीचे क्या है, सेवन इलेवन इलेवन दे रखे हैं, मतलब क्या है हमारे denominator जो है वो same है। ठीक है, ऊपर हमें क्या दिया हुआ है सेवन और इस साइड हमें क्या दिया हुआ है नाइन। जब हमें numerator देख के हमें पता लगाना हो कि कौन सा साइन लगेगा, तो जैसे हम सिंपल में करते हैं सेवन और नाइन में, तो हम कौन सा साइन लगाएंगे, तो नाइन की तरफ जो है हमारा मुंह खुला होगा साइन का, तो उसी तरह से इसमें होगा। हमारा denominator जो है वो same है, तो हमारा नाइन और सेवन में से हमारा जो साइन लगेगा less than seven less than nine, ये साइन जो है हमारा यहाँ लगेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी क्या है, हमारे denominator जो है वो same है, एट दिया हुआ है, एट ही इसमें और एट ही इसमें। हमारे जो numerator है वो अलग-अलग हैं, एक में सिक्स है एक में फोर, तो जो बड़ा है सिक्स बड़ा है तो सिक्स की तरफ हमारा जो इस sign ka face खुलेगा, it mean six greater than four, six जो है वो बड़ा है फोर से। ये तो थे हमारा जब हमारा denominator same दिया हो। नेक्स्ट सम में हमें क्या है, हमारा जो numerator है जो वो same है और जो denominator है वो अलग-अलग दिए हुए हैं। जब numerator जो है हमारे same हो तो हमने denominator को देख के पता लगाना है कि हमारा साइन क्या होगा। तो जब denominator अलग-अलग दिए हुए हैं, जो स-, अ, अंक हमारा छोटा होगा it mean वो उसकी तरफ हमारा मुंह खुला होगा। अब इलेवन छोटा है देखने में ट्वेल्व से, बट जो हमारा साइन है वो इलेवन की तरफ खुला होगा। It mean seven by eleven greater than seven by twelve. Next sum है हमारा एट बाय नाइन और से-, दूसरी साइड है एट बाय सेवन। इसमें हमारे numerator जो है वो same है, एट एट दे रखा है, बट जो हमारे denominator है वो अलग-अलग है, एक साइड नाइन है और दूसरी साइड सेवन है। It mean seven छोटा है, हमें देखने में तो ये लग रहा है, बट जब denominator अलग-अलग होते हैं, जो हमें छोटा लगता है देखने में वो हमारा क्या होता है, बड़ा होता है असल में जब हम इसको करेंगे। तो it mean eight by nine less than eight by seven.
अंडरस्टैंड? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इलेवन बाई ट्वेल्व और दूसरी साइड है ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी फोर। तो इसमें हमने क्या देखना है, ना तो हमारा न्यूमिनेटर सेम है ना ही हमारा डिनोमिनेटर सेम है। तो इसको सॉल्व करने के लिए जब हमारे पास इस तरह के सम आए, ना ही हमारा न्यूमिनेटर सेम हो और ना ही डिनोमिनेटर सेम हो दोनों में से, तो उसमें हमने क्या करना है, हमने करनी है cross multiply. जैसे हमने पिछले एक्सरसाइज में किए थे ना cross multiply, as it is वैसे ही 11 को मल्टीप्लाई करेंगे हम 24 से और 12 को मल्टीप्लाई करेंगे 22 से। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो 11 को जब 24 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, 264। और उसके बाद जब 12 को 22 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ रहा है 264। जब आप इनको मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो आपको ये आंसर मिलेगा 264। इनमें दोनों बराबर आ रहे हैं तो यहाँ पे भी हमारा साइन क्या लग जाएगा, इक्वल टू। जब ना ही न्यूमिनेटर सेम हो ना ही डिनोमिनेटर सेम हो तो हमने क्या करना है, cross multiply करके देख लेना है। नेक्स्ट सम है हमारा circle the greater fraction, circle the greatest greatest fraction की जो greatest fraction होगी उसको हमने क्या करना है, सर्कल करना है। हमारा फर्स्ट सम है जैसे इसमें सेवन बाई इलेवन और फाइव बाई इलेवन। अब इसमें देखिए हमारे न्यूमिनेटर जो है वो अलग-अलग है और डिनोमिनेटर जो है वो सेम है, तो इससे हमें क्या पता चल रहा है, जब डिनोमिनेटर सेम हो तो हमने न्यूमिनेटर को देख के ही हम पता लगाते हैं कि कौन सा बड़ा है। तो इसमें सिंपल है, सेवन बड़ा है फाइव से, तो it mean seven by eleven जो है वो हमारी greatest fraction है। नेक्स्ट सम में एक और देखते हैं हम, सेवन बाई ट्वेल्व और सेवन बाई टेन। अब इसमें हमारी greatest fraction कौन सी है, हमारे पास न्यूमिनेटर जो है वो सेम है, डिनोमिनेटर अलग-अलग है। तो डिनोमिनेटर जब अलग-अलग होते हैं तो हमने पिछले सम में क्या सीखा था, जो हमें देखने में छोटा लगता है वही एक्चुअल में क्या होता है, बड़ा। तो सेवन बाई टेन जो होगा हमारा वो greatest fraction होगा। अब एक सम और देख लेते हैं इसी का, मान लीजिए सेवन बाई फाइव और एट बाई फाइव। अब इसमें कौन सी fraction जो है वो ग्रेटेस्ट होएगी, वेरी गुड, डिनोमिनेटर हमारे सेम है तो हम न्यूमिनेटर को देख करके पता लगाएंगे कि कौन सी fraction जो है वो ग्रेटेस्ट है। तो जब न्यूमिनेटर जो अलग-अलग हों तो जो बड़ी दिखती है हमें असल में वही जो fraction होगी हमारी ग्रेटेस्ट होगी। तो एट बाई फाइव जो है हमारी greatest fraction हुई है। नेक्स्ट सम देखते हैं हम, थर्ड सम है हमारा Arrange in the descending order. हमें कुछ fractions दिए होंगे, उसको हमने किसमें लिखना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में दे रखे हैं। Like this 15 by 11, 9 by 11, 12 by 11, 22 by 11 and 17 by 11। अब हमने क्या करना है, इस fraction, इन fractions को किस ऑर्डर में लिखना है, descending order. Descending means downward में जाना है। इससे रिलेटेड हमने एक पिछले वी-, पहले वीडियो बनाई थी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर। अगर आपने हमारी वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे जाकर ज़रूर देखिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर मिल जाएगा। अब देखते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर। डिसेंडिंग मतलब डी से क्या होता है, डाउन। तो डाउनवर्ड जाना है हमने, मतलब पहले बड़ी संख्या लिखेंगे, उसके बाद छोटी, उसके बाद छोटी। अब इस fractions में हमें क्या है, न्यूमरेटर जो है वो अलग-अलग दिए हुए हैं, सब में अलग-अलग हैं, और डिनोमिनेटर जो है वो हमारे same है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे बड़ी संख्या को लिखेंगे। कौन सी हमारी सबसे बड़ी संख्या, ये वह है सबसे बड़ी 22/11। उसके बाद क्या आएगा हमारा 17/11, उसके बाद 15/11 और नेक्स्ट क्या आएगी 12/11 और उसके बाद लास्ट में आएगी हमारी 9/11। तो ये क्या हो गया, डाउनवर्ड हो गया ना, 22 फिर 17, 15, 12 और 9। तो हमारी ये कौन सी, अ, ऑर्डर में हमने लिख दिया इसको, डिसेंडिंग ऑर्डर में इस fractions को हमने लिख दिया है। I hope आपको ये 7.4 अच्छे से समझ आ गई होगी और आप इसके रिलेटेड जितने भी सम है आपकी बुक में आप आसानी से अब हल कर पाएंगे। Thank you.